झूठी है वो शान और शौकत जिसकी वाहवाही इंसान लूटते हैं, क्योंकि भगवान की अदालत में आपके कर्म ही आपकी गवाही देते हैं। Hello everyone, good night with Shipra में आपका स्वागत है। मैं हूं शिप्रा झा। अभी जो पंक्तियां मैंने आपको सुनाई ये बिल्कुल ही सही हैं। भले ही आप यहाँ कुछ भी कर लें, लेकिन भगवान की अदालत में जाने के बाद आपके कर्म ही आपका जवाब और हिसाब दोनों ही देंगे और उसी के आधार पर भगवान जी आपको जज करने वाले हैं। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा मैं कैसे कह सकती हूँ, तो चलिए आपको एक कहानी के जरिए समझाने की कोशिश करते हैं। एक नेताजी मरने के बाद यमपुरी पहुंचे, जहां यमराज ने उनका भव्य स्वागत किया और कहा कि नेताजी, हम आपको स्वर्ग भेजें या नर्क भेजें, उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप दोनों जगह का मुआयना कर लें कि आपके लिए कौन सी जगह ज़्यादा अनुकूल होगी। फिर यमराज ने यमदूत को बुलाया और कहा, नेताजी को एक दिन के लिए स्वर्ग और एक दिन के लिए नर्क घुमाकर वापस मेरे पास ले आना। अब नेताजी हो गए एक्साइटेड। अरे भाई, उन्हें ऑप्शन मिल रहा था। नेताजी को चूज करना था खुद से कि वो नर्क जाना चाहते हैं या स्वर्ग जाना चाहते हैं, इसलिए नेताजी खुश होकर यमदूत के साथ हो लिए। अब देखिए क्या होता है। यमदूत नेताजी को लेकर सबसे पहले नर्क पहुंचा। नेताजी तो नर्क की चकाचौंध देखकर हैरान रह गए। चारों तरफ हरी भरी घास और बीच में गोल्फ खेलने का मैदान। नेताजी ने देखा उनके सभी दोस्त वहां बैठकर आनंद ले रहे हैं, शांति से बैठे हैं और कुछ लोग गोल्फ खेल रहे हैं। जैसे ही नेताजी को उनके पुराने मित्रों ने देखा, वो लोग भी नेताजी से मिलने चले आए और गले मिलकर काफी सारी पुरानी बातें भी की। अब नेताजी वहां आकर काफी ज्यादा खुश थे। पूरा दिन उन्होंने गोल्फ खेला और रात में मछलियां भी खाई, साथ ही साथ शराब की पार्टी भी हुई। बड़े अच्छे तरीके से पूरा दिन नेताजी का वहां पर बीत गया। अब बारी थी स्वर्ग जाने की। स्वर्ग समझ गए ना, वहीं जहां अप्सराएं रहती हैं, जहां जाने के लिए हर कोई चाहता है। अब यमदूत नेताजी को अगले दिन स्वर्ग लेकर गया, तो देखिए वहां पर क्या हुआ। अब यमदूत नेताजी को लेकर स्वर्ग लोक पहुंचा। जैसे ही स्वर्ग के दरबार पर नेताजी पहुंचे, जैसे दरवाजा खुला, नेताजी ने देखा रोशनी से भरा दरबार था स्वर्ग का। हर तरफ शांति थी, मधुर संगीत बज रहे थे, कुछ लोग बादलों पर तैर रहे थे और सभी लोग अपने काम में व्यस्त थे। कोई भी किसी से बात नहीं कर रहा था। अब नेताजी का बड़ी मुश्किल से वहां पर किसी तरह पूरा एक दिन बीता।
तो एक दिन स्वर्ग में और नर्क में बिताने के बाद नेताजी अब यमराज के सामने जाने वाले थे। यमदूत नेताजी को लेकर यमराज के सामने पहुंचा तो यमराज ने कहा, हाँ जी नेताजी, अब आप बताइए कि आपको स्वर्ग जाना है या नर्क जाना है। तो सुनिए नेताजी क्या कहते हैं। नेताजी ने कहा, वैसे तो स्वर्ग में बड़ा आनंद है, शांति भी है, फिर भी वहां मेरे लिए समय काटना मुश्किल है, इसलिए आप मुझे नर्क भेज दीजिए। वहां मेरे साथी भी हैं, मैं वहां आनंद से रहूंगा और पूरी जिंदगी कट जाएगी। तो यमराज ने कहा, नेताजी जैसा कह रहे हैं वैसा ही कीजिए। अब नेताजी को नर्क भेज दिया गया। अब दोबारा जब नेताजी नर्क गए तो उन्होंने क्या दृश्य देखा, ये देखिए। अब यमदूत वापस नेताजी को लेकर नर्क पहुंचा तो वहां पहुंचकर नेताजी स्तब्ध रह गए। बिल्कुल बंजर भूमि पर दोनों उतरे थे, जहां चारों ओर कूड़े करकट का अंबार पड़ा था। नेताजी ने देखा कि उनके सभी दोस्त फटे गंदे कपड़े पहने हैं और कबाड़ इकट्ठा कर रहे हैं। नेताजी परेशान हो गए। नेताजी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। फिर नेताजी ने यमदूत से पूछा कि कल जब मैं यहाँ आया था तो गोल्फ के मैदान थे, मेरे दोस्त यहाँ पर शांति से बैठकर आनंद ले रहे थे, हमने बातचीत की थी, रात में मछलियाँ खाई थी, शराब पार्टी हुई थी, आज ये क्या है? तो पता है यमदूत ने क्या जवाब दिया? ये जवाब काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है और इस जवाब में इस पूरी कहानी का लेसन छिपा है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। यमदूत हल्की सी हंसी के साथ बोला, नेताजी कल हम चुनाव प्रचार पर थे और आज आप हमारे पक्ष में मतदान कर चुके हो। तो ये है नेताजी की कहानी और कुछ ऐसा ही हमारे साथ भी होता है। जब चुनाव प्रचार हो रहे होते हैं, चुनाव आते हैं, तो कितने बड़े बड़े सपने हम सबको दिखाए जाते हैं। मंच से नेताजी तो ऐसे दावे कर रहे होते हैं, लगता है 15 तुरंत ही वो कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन पूरा वक्त बीत जाने के बाद भी जमीनी हकीकत जस की तस रहती है। खैर, ये तो थी नेताजी की कहानी जो हमने आपको बताई। Good Night With Shipra में हर रोज ऐसी ही इंटरेस्टिंग कहानी लेकर हम आपके सामने आते रहेंगे। और आपको आज की कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ live cities के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आप ये वीडियो Facebook page पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर दीजिएगा। ज़्यादा अपडेट के लिए आप Twitter को भी फॉलो कर सकते हैं।